Hello guys, welcome you all in this session. In this session we will going to discuss about capital budget. इस session में हम capital budget को detail ने पढ़ेंगे हैं. Okay, मैंने आप लोगों को budget की starting में बताया था कि government की दो सबसे बड़ी responsibility होती हैं. एक social responsibility और एक economic responsibility. तो government अपनी social responsibility को फुल्फिल करने के लिए country में social development के लिए जो budget plan करता है. That is your revenue budget. तो public के social welfare के लिए जो पैसा government खच कर रही होती है, वो कहां से आता है? वो public से ही आता है. तो public से जो पैसा collect कर रही है, government वो किस form में collect कर रही है? टेक्स के form में, direct और indirect और non-text के form में. तो public से जो भी collection किया जा रहा है, उसे public के social welfare में ही कर्च कर दिया जाता है. तो इसे मैंने detail में, अपने revenue budget की topic में detail में आपको बताया है. अब हम आँगे इस session में पढ़ेंगे capital budget को, जिसमें हम देखेंगे कि government इस budget के थूँ अपनी जो economic responsibilities है, उन्हें fulfill करता है. यह जो budget plan किया जाता है, और country की economic development के लिए budget plan किया जाता है. अब country का economic development कैसे होगा? country का economic development ऐसे होगा, जब country का वैपार बढ़ेगा, जब country का business बढ़ेगा. जब country का business बढ़ता है ना, तब हम बोलते हैं कि country की GDP बढ़ रही है. तो GDP is a indicator of our national income. ठीक है, तो जब country की income बढ़ती है, तो हम बोलते हैं कि country की GDP बढ़ रही है. GDP stands for Gross Domestic Product. तो GDP जब बढ़ती है, तो हो शो करती है कि country का वैपार बढ़ रहा है, और अगर GDP कम हो रही है, तो यह शो करती है कि country का वैपार गर रहा है. तो हम यहाँ बात करें economic development की, तो यह जो budget बनाया जाता है, economic development को दिहान में रखते हुए बनाया जाता है, और economic development तब होगा, जब country का वैपार बढ़ेगा, तो GDP बढ़ेगी, और unemployment क्या होगा, कम होगा. तो इस objective के तहट इस budget को government plan करती है, country की business को plan करती है, यहाँ बर business model prepare किया जाता है country का, ओके, तो I hope आपको यह बात समझ में आ रही होगी. फिर मैंने आपको यह भी बताया था कि budget को fiscal policy के नाम से भी जानते हैं, fiscal policy को हिंदी में राजी कोशी नीती के नाम से हम जानते हैं, मैंने आपको बताया था कि government economic की correction के लिए, economy में जो भी fluctuation हो रहे हैं, उन्हें balance में रखने के लिए, economic growth के लिए, economic stability के लिए, आर्थिक स्थ के लिए, fiscal policies के tools की मदद लेता है, तो fiscal policies में अगर हम देखे हैं, economic को balance रखने के लिए, economic fluctuation से बचाने के लिए, जो tools हैं, वो मैंने आपको बताया था है, tax है, and government expenditure है, तो मैंने fiscal policy वाला जो मेरा topic था, उसमें मैंने आपको detail है बताया था चीज़ को, कि जब भी country में economic problems आती ह कि प्रॉब्लम्स क्या होती है, inflation and deflation, inflation मतलब महंगाई, deflation मतलब मन्दी, अगर country में महंगाई बढ़ रही है, तो जो महंगाई बढ़ती है, तो government क्या करती है, taxes को बढ़ा देती है, और यह जो government expenditure है कम कर देती है, तो यह जो tax है, यह revenue receipt का part है, है ना, यह जो tax है, यह जो tool ह यह revenue budget में revenue receipt का part है, तो यहाँ पर planning किया जाता है, इस पैसे कैसे खर्च करना, बच टेक्स को बढ़ाने से, और टेक्स के percentage, टेक्स के जो percentage हैं उन्हें बढ़ाने से, उन्हें कम करने से country में economic stability लए जाती है, तो जब हम देखते हैं कि tax के percentage बढ़ रहे होते हैं, तो बढ़ा इसलिए रहे होती है, क्योंकि वहाँ पर country में inflation होता है, तो महँगाई को control करने के लिए, टेक्स को बढ़ाया जाता है, और government expenditure को कम किया जाता है, अब यह जो government expenditure की बात हो रही है, यह country में जो government वैपार को बढ़ाने के लिए खर्चा करता है, यह जो government expenditure है, यह country में वैपार को बढ़ाने के लिए किये जाते हैं तो मैंने आप लोगों को बताया था कि जब unemployment कम होता है तो inflation बढ़ता है ठीक है ना यह मैंने आप लोगों को fiscal policy वाले topic में अच्छे से बताया था तो वही बात है कि यह कुण सा पैसा है इसे कम किया जाता है जब country में महंगाई होती है क्योंकि उस समय employment generation वाली program government run नहीं करेगा ठीक है उस समय country के वैपार को नहीं बढ़ाएगा country के अगर वैपार को बढ़ाएगा लोगों को job देगा तो country में महंगाई बढ़ेगी क्योंकि जब आपके job आएगी तो आप पैसा मार्केट में खर्च करोगे और मैंने बताया था महंगाई कैसे आती है जब आप demand कर रहे होते हो जब जादा से जादा लोग demand कर रहे होते हैं और country में supply जो है कम होती है रिसोर्स की तो price बढ़ रहे होते हैं तो इस चीज़ें आपको clear होंगी इस चीज़ को मैंने detail में इस fiscal policy वाले topic में discuss किया हुआ है तो मैंने क्या बताया कि यह जो government expenditure है यह कौन से expenditure है जो वैपार में लगाए जाते हैं तो यह किसका पार्ट है capital budget का और टेक्स का पार्ट है revenue budget का तो I hope इतनी बात clear होगी अब आईए देखते हैं देखिए अब आप बोलेंगे sir country के वैपार को बढ़ाना है तो country के वैपार को बढ़ाने के लिए पैसा चाहिए कोई भी वैपार करना है business करना है आपके बात idea जुरूर है हर किसी के बात business करने का idea आता है देखिए business उसी का successful होता है जिसके बात investment होती है जिसके बात पैसा होता है अब जो government पैसा collect कर रहे है पबलिक से tax के form में non tax के form में उसे public के social welfare में लगा रही है तो country के वैपार को कैसे बढ़ाएगी country के वैपार को बढ़ाने के लिए पैसा कहां से आएगा कैसे country में infrastructure डवलप किया जाएगा कै कैसे country बुलिट ट्रेन बनेगी कैसे country में digital इंडिया को हम आंगे ले जाएगे तो भीया अगर हम देखें government क्या करती है country के वैपार को बढ़ाने के लिए country के वैपार को बढ़ाने के लिए क्या करती है borrowings करती है क्या करती है उधारिया लेती है कई बार अगर आप किसी भी अच्छे business कोई news को देखोगे या अगर हम बात करें कोई भी अगर बात करें कोई business influencer होगा वो यही बोलता है कि जो business किया जाता है जो वैपार किया जाता है वो कभी भी अपने पैसों से नहीं किया जाता है दूसरों के पैसे सो किया जाता है और इसी concept को government follow करती है government country के पीषवारियां लेती है borrowings लेती है और उस borrowing के पैसे को खाने पीने में नहीं खर्च करती है लोगों की पैसे हम उधार ले रहा है और लोगों को अगर हम देखे subsidies provide कर रहा है नहीं borrowing का पैसा है किसी से एगर हमने उधार लिया तो उसे व्यास से लोटाना है तो ब्यास सहीत तब ही हम लोटाएंगे जब उस पैसे का हम यूटिलाइजिशन करेंगे तो यह जो गवर्मेंट के बाद पैसा आ रहा है यानि जो पैसा आता है वह बॉर्विंग से आता है यानि तहारी हależत है, टो हम देखें तो सारी के सारी बोरॉंइंग होती है गवर्मेंट अपने डवलप्मेंट प्रोजेक्ट दिये हले चाहレए हो बॉलेट B usb highway का project thermal power plant का project कोई भी ऐसा project जो country में अगर हम बात करें क्याएक क्या जनरिट कर रहा है employment गनरिट कर रहा है और साथ में अगर बात करें country के वैपार को बढ़ाएगा जब bullet train बनेगी तो ऑविशी है कि country का वैपार बढ़ेगा ठीक है ना और country में रोजगार भी लोगों को मिलेगा यही तो objective है ठीक है तो इस objective को अचीव करने के लिए government का करती है और government इस तरीके से borrowing करती है government का यह road में अब रहता है इस borrowing से कि अगर हमने 50 करोड का लोन लिया है तो इस 50 करोड से country में 500 करोड उपे बनने चाहिए यानि जो business जिस business यह जिस वैपार के लिए पैसा लिया जा रहा है वो वैपार exponential growth देनी चाहिए उस वैपार को exponentially grow वैपार भी बढ़े साती सात एकनोमी भी बढ़े ठीक है तो आप खुदी देखो अगर हम बात करें मान लेजे metro का कोई project लेते हैं तो जहां पर metro की lines बढ़ रही होती है वहां पर अलगी अगर हम बात करें पूरा-पूरे city establish हो जाती है बहुत साई लोगों को रोजगार मनने लगता है ठीक है तो उस metro के बनने से लोगों को जो connectivity की problem थी वो तो को plan करना है कि वो multiplier effect लेकर है यानि अगर बात करें अगर कभी आपने average पढ़ा होगा तो average में आपने एक चीज़ सुनी होगी geometric mean होता है एक होता है arithmetic mean और एक होता है geometric mean तो इनका जो plan रहता है कि जो भी पैसा उधा लिया जा रहा है इसी geometric mean में क्या करना हमें बढ़ाना है या इस तरीके से growth होनी चाहिए ठीक है ना तो I hope you are getting my point तो यहां पर I hope समझ में आ गया होगा country के वैपार को plan किया जाता है country के वैपार को करने के लिए जो पैसा लिया जा रहा है वो government क्या करती है उधारी लेती है तो capital receipt में सारी के सारी क्या आती है उधारी यहां आती है ओके अब उधारी में अगर हम बात करें तो आपकी तीन तरीके की उधारी होती है वो भी मैं आगे discuss करूँगा ठीके ना कहां कहां से government उधारी लेती है और जो government पैसा उधार ले रही है उस पैसे को कहां पे खर्च करती है country में asset create करने में asset assets क्या होते है को मैंने बताया था asset उन public से उसे किसी भी तरीके की asset creation में खर्च नहीं किया जाता है public से जो collection हो रहा हो public के social welfare में खर्च किया जाता है asset creation में जो पैसा खर्च किया जाता है वो borrowings वाला पैसा होता है ठीक है तो assets क्या हो गई country की bullet train ठीक है highways यह मेट्रोस यानि वो project सारे जो country के business या वैपार को बढ़ा रहे हैं और country बेरुज़गारी को कम कर रहे हैं वो सारी के सारे assets कहलाते है asset हम बोल सकते हैं okay I hope यह चीज के लिए अब आईए एक ही करके देखते हैं कि कौन कौन से receipts हैं यानि मैंने बताया आपको कि government तीन तरीके से borrowing करती है वो तीन तरीके कौन से हैं जहाते government borrowings कर रहे होती है country के development project में पैसा invest करने के लिए okay तो देखते हैं तो capital receipt की debt हो जाते हैं एक non debt यानि debt का मतलब उधारी government क्या कर रही उधारी और बिना उधारी के भी government के कुछ collection होते हैं वो भी हम देखेंगे तो debts मैंने आपको बताया है एक तरीके से अगर बात करें लोंस तो जो लोंस होते हैं उन्हें को हम debt बोलते हैं तो पहली अगर बात करें जो लोंस हैं वो government तीन sources से collect करती है तीन जगे से borrow करती है एक तो एक कहलाती है internal borrings एक कहलाती है internal borrings ओके फिर then your external borrings फिर then your other borrings ठीक है अब यह जो other borrings है इसमें एक तरीके से हम बात करें public borrings आ जाती है government क्या करती है अपने development projects को complete करने के लिए भारत की जनता से भी borrow करती है तो other borrings में public borrings आ देंगे अब internal borrings नाम से समझवारे internal borrings क्या हो जाएंगे internal borrings की अगर बात करें तो internal borrings आपकी हो जाएंगी सारी के सारी वह loan जो आप country के अंदर से ले रहो जनरली जो government है अपने projects को complete करने के लिए जो loan लेती है वो किसे लेती है RBA से लेती है किसे लेती है Reserve Bank of India से तो यह बात आपको पता होगी कि जो government है government का जो banker हो क्वान है RBA है government के जो banker होते है banker जो government का banker होता हो RBA होता है government अपना पैसा SBI PNB आपना सारा revenue जो है RBA में deposit करती है और उसे अगर loan की आविशक्ता होती है तो RBA से loan लेती है तो RBA is the banker of government then यहाँ पर बात करें जो internal borrowing RBA से की जा रही है वो RBA में एक feature है RBA में एक facility है उस facility के तहट government RBA से loan ले सकती है अपने development project के लिए और उस facility का नाम है WMA यह WMA जो word है यह आप से paper में कई बर पूछा भी गया और यह कई बर news में भी रहता है कई बर वहाँ पर headline रहती है कि government has taken a loan from RBA under WMA facility of amount 500 crore of amount 5000 crore for this project for that project तो किसी project के लिए अगर government loan ले रही RBA से तो WMA facility के तहत लेती है चाहो center government loan ले रही हो चाहो state government loan ले रही हो center government चाहे loan लेगी वो भी WMA facility के तहत लेती है और state government भी अगर loan लेती है अपने development project के लिए तो वो भी WMA facility के तहत लेती है WMA का full form है Ways and Means Advanced Facility तो यह word काफी important है यह full form बहुत important है news में रहता है paper में आता भी है तो इसका full form पता होना चाहिए कि government जो RBA से loan लेती है और WMA facility के तहत लेती है और इस facility को 1998 में introduce किया गया था ओके तो WMA facility के तहत government RBA से loan लेती है जो government है वो RBA से loan लेती है for their development project okay तो I hope you are getting my point अब अगर हम बात करें external borrings की तो external borrings में क्या जाएगा समझ में आ रहा है external borrings यानि हमने loan लिया किस से world bank से world bank से k1 news में सुना होगा आप लोगों ने कि world bank से इंडिया ने इस project के लिए particular dash कोई project उस project के लिए इतनी amount का dollar का loan लिया ठीक है या ADB से loan लिया या अगर हम बात करें IMF से loan लिया या अगर बात करें US से loan लिया ठीक है या अगर देखें तो हम किसी भी international कोई और्गनाजेशन से अगर हम बात करें international organization हो या कोई international अगर बात करें international country से यानि इंडिया के बाहर से अगर हम अपने किसी project के लिए loan ले रहा है तो that is your external borrowing जैसे कि हमने जपैन से loan लिया हमने जपैन से loan लिया किस के लिए bullet train के लिया ठीक है तो जपैन से जो हमने लिया है तो वो किस में आजाएगा वो external borrowings में आगा तो यहाँ पर हो गई इंटरनल बोरिंग और इस्टरनल बोरिंग क्लियर है अब अगर बात करें नहीं पब्लिक से बोरिंग तो पब्लिक से जो government collection कर रही होती है जो पब्लिक से government collection कर रही होती है वो किस फॉर्म में करती है तो वो करती है PPF के form में, PPF सुना होगा Public Provident Fund, आप लोग ने PF के बारे में सबने सुना होगा, जब आप job करते हो तो आपकी salary में से PF कटता है, या आप देख सकते हो अपने guardian या फादर की जब वो लोग जॉब कर रहे होंगे, तो आपने सुना होगा कि उनकी salary में से भी PF कट रहा होता है, तो PF क्या होता है, PF होता है Provident Fund, और ये जो पैसा है, ये जब आप retired हो जाते हो, या आप जब job छोड़ते हो, पर्टिकुलर की time period के बाद, तो आपको ब्यास सहित पैसा वापस मिल जाता है, मान लिजे, पीफ में आपने सत्तर हजार रुपए जमा किये हैं, और आपने मनलों दो साल बाद job छोड़ दी हैं, तो वहाँ पर आपको एक लाग रुपए मिल गया, तो वही बात है, सत्तर हजार के एक लाग कैसे हो गया है, मैंने क्या बोला कि जो भी आपका पीफ के फॉर्म में पैसा कट रहा है, उसे आपको ब्यास सहित वापस कर दिया जाता है, तो PF की form में जो भी पैसा कट रहा होता है country के हर एक employee का वो पैसा सीधे government के बाद जाता है किसके बाद जाता है government के बाद जाता है और government इस पैसे को कहां यूज करता है government इस पैसे को country के business में यूज करता है country के वैपार में लगाता है भाई ब्यात के सहित पैसा दे रहा है कैसे दे रहा है जब उस पैसे का यूटिलिजेशन करता है आई होप ये भी चीज़ किलिर होगी है फिर इस्मॉल सेविंग स्कीम्स होती है पोस्ट अगर आप चले जा तो गवर्मेंट में गवर्मेंट की बहुत सारी स्कीमी चले लिए होती है पोस्ट अफसेजमें डाग हूं स्कीमस हैं ची किसान विकासasis का आप पैसा क्या हो जाता है अगर आपको अपना पैसाद लुबर्मेंट सैक्योर्टिस में है ठीक है ऊप वहाँ पर आप चाह रहे हो कि आपका पैसा डबल हो जाए तो आप किसान विकास पत्र में निवेश कर सकते हो इसका नाम किसान विकास पत्र होता है लेकिन इसका मतलब यह नहीं किसानों को ही पैसा दे दिये जाता है आप अगर इसमें इंवेस्ट करोगे आपने अगर दो लाक लगाए तो आपको 4 लाक मिल जाएंगे लेकिन कब मिलेंगे अप्टर अगर बात करें कुछ 123 मंस के बाद कुछ 123 महीनों के बाद आपको यह पैसा डबल होता है तो किसान विकास पत्र में आपका पैसा डबल हो जा क्योंकि हमें क्या जाए इसी तरीके से लोग गवर्मेंट बांड्स में इंवेस्ट क्यों करते हैं क्योंकि उन्हें अपनी इंवेस्ट में सेक्यूर्डी चाहिए बहुत सारे लोगों को लगता है कि मुच्छ फंड में लगाएंगे यह स्टॉक मार्कर आप ऐसा लोग एक सेफ इंवेस्टमेंट ढूंड रहे होते हैं भूसारे लोग होते हैं जो सेफ और सेक्यूर्ण करना चाहते हैं कि वहाँ पर उन्हें यह जीरॉपरसंट रिक्ष्स हो उनका एक भी पैसा ना डूबे और ने बियास सेद पैसा मिले तो वो गवर्मेंट सेक्यूर् होते हैं उस पैसे को government क्या करती है अपने किसी development project में use करती है और फिर बात में उन्हें ब्याद के साथ पैसा लटा देती है तो I hope आपको ये बात clear हो रही हो ठीक है तो यहाँ पर I think ये debt clear हो गया होगा कि यहाँ पर सारे के सारे internal external और public borrings आ जाती है अब non-duct की बात करें तो non-duct में आपका dis investment आ जाता ये word भी काफी हमने सुना हुआ है dis investment अगर हम देखें तो अभी last year budget में announce किया गया था या इस year भी budget में announce किया गया था government announce किया था कि LIC के क्या करेंगे shares sale करेंगे या आप लोग ने सुना होगा कि LIC के shares बेचने की बात चल लेती या government बोलती भी है कि वह अपनी बहुत सारी company की क्या कर देंगे share sale कर देंगे तो dis investment में क्या होता है कि government अपने share sale कर रही होती क्या होता है dis investment ने government जो है वो shares को sale कर रही होती है तो shares का मतलब क्या हो गया हिस्सेदारी तो जग government अपनी हिस्सेदारी बेचती है तो उससे जो भी collection होता है उससे जो भी collection होता है उससे country के development में यूज करती है for example government अपनी किसी company के share बेच रही है जैसे government बोला कि वो LIC के share बेचेगी तो LIC के 10% share बेच रही है और ये 10% share बेचेगी किसे public को और इसे बेच के government उसी किसी development project में लगाएगी है ठीक है तो वो अपने किसी existing business जो running business से जो अच्छा खासा चल ला है उसके कुछ percentage part बेच के पैसा collect करती है और दूसरे business में लगा रही होती है तो LIC अगर बात करें government of India की entity है 10% share बेचेगी अगर हम बात करें government of India की ownership नहीं जाएगी government of India की पात कितने percent share है 90% share है तो ownership किसकी government of India की हाँ ownership तब जाती है जग government of India above 51% share बेच दे अग government of India किसी अपनी government companies के above 51% share बेच दे तो that is known as privatization that is known as privatization अगर government अपनी किसी company के इंक्यावन प्रतिशत से उपर share बेच रही है तो privatization के लाएगा और अगर up to 50% तक बेज रही है तो disinvest के लाएगा क्योंकि उसमें जो share का percentage हो किसका जाधा रहेगा government का तो आहिए ओप ये भी चीज़ के लिए हो रही होगी कि यहाँ पर government बहुत सारी अपनी जो companies हैं उनके shares sale करके fund raise करती है और उसे development project में उन पैसे को लगा रही होती है यानि further और development जो projects हैं उनमें पैसों की आवशक्ता होती है तो उसमें उनकों पैसा खर्च कर रही होती है जिससे country में obvious ही है जब investment होगी तो country का business वेपार बढ़ेगा और unemployment कम होगा तो country की अगर बात करें जरूरतों को देखते हुए यह सारे step लिए जाते हैं तो I hope यह clear हो गया होगा capital receipt में government के पास पैसा कहां से आ रहा है ठीक है अब यह जो पैसा government collect कर रही है मैंने बता है इसे कहां खर्च किया जाता है इसे खर्च किया जाता है बुलिट ट्रेन के लिए 90,000 क्रोड रुपे का लोन लिया है किस से जापैन से तो हमें जापैन को लोटाना ही पड़ेगा with विद इंट्रेस्ट और जापैन ने बोला जापैन ने इंट्रेस्ट भी बहुत कम चार्ज किया तो जापैन ने बोला कि आपको टूटल एक लाग दस हजार क्रोड रुपे लोटाने है तो अब देखो जब बुलिट ट्रेन बनेगी तो अव्यसी बात है लाखों लोग को रोजगार मिलेगा और जब वो चलेगी तो रेविन्यू जणरेट करेगी तो जो भी उतनेम उधारी लिये लिए ब्याट के साथ वो वापस करेगी और जनरेशन टू जनरेशन लोगो रोजगार देगी अब बुलेट ट्रेन जब बनेगी तो एक बुलेट ट्रेन तो बनेगी निए है यह जो 90 000 कुरोडर उपे लिए गाहे है फिरम गहा है एक ब्जोड़त्र कर ले Joint के लिए गाहे चलेगे और वह लिए गाहे हैं वह वह बात है कि जब बचनो पास आ हैगी जब हम सीख जाएंगे जब हमारी लोग बनाना सीख जाएंगे जब वह हम knowledge gain कर लेंगे तब हम वह एक bullet train नहीं बनाएंगे हम 10 bullet train बनाएंगे जब आपको knowledge हो जाती किसी particular field की तब आप उसमें क्या करते हो exponentially growth करते हो तो यहाँ पर अगर हम देखें जब हो technology आगी तो obvious ही आता है हमारे लोग सीखेंगे और भी वहाँ पर अगर बात करें यह तो एक line बनेगी फिर आद में government धेजिरे और भी project plan करेंगे और यह एक काफी expensive project होता है और काफी अगर बात करें बड़ा project है तो इससे अगर देखें तो बहुत साई लोगों को रोजगारी मिलता है तो वही बात है कि धिये जीरे government अगर बात करें इसी project से क्या करेंगी अपनी asset भी create कर रही है यानि लोगों को रोजगार भी दे रही है और अपनी उधारी भी जो है उसे भी क्या कर रही है चुकता कर रही है ठीक है तो आई होप समझे आ रहा होगा कि लोटाना है तो इस पैसे को वहाँ यूज करना है जिससे आपकी income हो आए हो ठीक है तो इस पैसे को कहां खर्च करेंगे roads and highways में highways create किया जाते हैं ओके इंफरेश्च के create किया जाता है बुलेट ट्रेन जैसे प्रोजेक्ट होते हैं मैट्रो की प्रोजेक्ट हो गया या repayment of loans हो गया इन प्रोजेक्ट में यह पैसा खर्च किया जाता है जिससे अगर बात करें country का development हो country का वैपार बढ़े है I hope यह picture clear होगी और वैपार बढ़ने से जो government की economic responsibility यह fulfill होती है और यहाँ पर हम देखें तो हमने detail में detail में हमने पूरे budget को देख लिया कि government की social responsibility क्या होती है कि government की economic responsibility क्या होती है किस तरीके से government budget plan करती है किस तरीके से उस पैसे उखट करती है I hope यह सारी चीज़े आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी अब कभी भी आप budget पढ़ोगे या देखोगे government के plans को समझोगे मतलब news देखोगे तो आपको समझ में आ रहा होगा कि government किस त की तेखोगे तक चेए